ये वीडियो साइंस क्लास 10 चैप्टर 13 का पार्ट 1 है। इसके पहले चैप्टर करंट इलेक्ट्रिसिटी में हम लोगों ने क्या पढ़ा था? हम लोगों ने पढ़ा था कि यदि किसी कंडक्टर वायर से करंट को पास कराया जाए तो उससे हीटिंग इफेक्ट पैदा होता है। हम लोगों ने देखा था कि किस प्रकार से यदि हम लोग रेजिस्टेंस को कम करते हैं या फिर बढ़ाते हैं तो वहाँ पर हीटिंग इफेक्ट का मान ज़्यादा या कम होता है। तो इस चैप्टर में हम लोगों को पढ़ना है कि क्या इस करंट से कुछ और भी इफेक्ट्स पैदा हो सकता है। आप देख सकते हैं यहाँ पर लिखा है, in the previous chapter on electricity we learned about the heating effects of electric current. What could be the other effects of electric current? तो इस इलेक्ट्रिक करंट के क्या और इफेक्ट्स हो सकते हैं? We know that an electric current carrying wire behaves like a magnet. तो यहाँ पर हम लोगों को पढ़ना है कि यदि कोई कंडक्टर वायर से इलेक्ट्रिसिटी पास कराया जाए, करंट पास कराया जाए, तो उससे मैग्नेटिक इफेक्ट पैदा होता है। तो इसी के लिए आपको यहाँ पर एक एक्टिविटी दिखाया गया है। तो चलिए हम उस एक्टिविटी को पढ़ते हैं। Take a straight thick copper wire and place it between the points X and Y in an electric circuit. आप देख सकते हैं यहाँ पर एक कॉपर वायर को लिया गया है, थिक कॉपर वायर को, और एक्स और वाई के बीच में यहाँ प्लेस किया गया है और इसको एक इलेक्ट्रिक सर्किट से जोड़ा गया है। इसी के साथ आप देख सकते हैं, place a small compass near to the this copper wire, see the position of its needle. और आपको क्या करना है, यहाँ पर एक कंपास रखना है और कंपास में जो नीडल होता है उसको आपको देखना है। तो बेसिकली कंपास क्या होता है, कंपास में एक बार मैग्नेट लगा रहता है पतला सा, और कुछ खास चीज नहीं होता है। Pass the current through the circuit by inserting the key into the plug. अब आपको क्या करना है, शुरू में आपने देखा होगा कि यदि इस वायर से करंट पास नहीं हो रहा है तो ये जो कंपास नीडल है वह स्थिर होता है, लेकिन जैसे ही यहाँ पर आप करंट पास कराएँगे इसमें डिफ्लेक्शन होना शुरू हो जाएगा या फिर कहें इसमें मूवमेंट होना शुरू होगा, जो कि कोई खास डायरेक्शन में भी होता है। तो ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि ये जो वायर है जैसे ही इसमें करंट फ्लो होता है इसके चारों ओर मैग्नेटिक फील्ड जनरेट होता है। साथ ही साथ आप देखेंगे कि ये नीडल है, ये तो मैग्नेट है, तो इसके चारों ओर मैग्नेटिक फील्ड ऑलरेडी होगा। तो इसका मैग्नेटिक फील्ड और ये जो वायर है इसका मैग्नेटिक फील्ड एक दूसरे से इंटरेक्ट करेगा और इसमें आप डिफ्लेक्शन देख सकते हैं। Compass needle is deflected on passing an electric current through a metallic conductor.
तो आप देख सकते हैं यहाँ पर यदि मेटालिक कंडक्टर से हम लोगों ने करंट पास कराया तो किस प्रकार से यहाँ पर मैग्नेटिक इफेक्ट पैदा होगा, मैग्नेटिक फील्ड पैदा होगा। और ये जो कंपास है उसका नीडल में मैग्नेटिक फील्ड ऑलरेडी है, तो दोनों इंटरेक्ट करेगा और आप देखेंगे कि इसमें मोशन होगा या फिर डिफ्लेक्शन होगा। इसी के साथ आप देखेंगे कि यहाँ पर एक्स और वाई जो वायर है इसमें मोशन नहीं होता है क्योंकि ये फिक्स होता है। इसी के साथ एक चीज़ और है कि ये जो मैग्नेटिक फील्ड है इतना ज़्यादा नहीं होता है कि ये एक दूसरे से दूर भाग जाएं। जिस प्रकार से आपने देखा होगा कि यदि एक मैग्नेट है यहाँ पर, यदि एन रख दिए और यहाँ भी एन रख दिए तो ये दोनों क्या होगा, नॉर्थ नॉर्थ क्या होगा, डिफ्लेक्ट करेगा, मतलब दूर भागेगा ये। We see that needle is deflected. What does it mean? It means that the electric current through the copper wire has produced a magnetic effect. तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये जो करंट है उससे मैग्नेटिक इफेक्ट पैदा हुआ है। Thus we can say that electricity and magnetism are linked to each other. इस प्रकार से हम लोग कह सकते हैं कि इलेक्ट्रिसिटी और मैग्नेटिज्म एक दूसरे से लिंक्ड हैं। कहने का क्या मतलब है कि इलेक्ट्रिसिटी का प्रयोग करके मैग्नेटिज्म को जनरेट किया जा सकता है और आगे आप लोग पढ़ेंगे कि किस प्रकार से मैग्नेटिज्म का उपयोग करेंगे, मोशन का उपयोग करेंगे, हम लोग इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करेंगे। Then what about the reverse possibility of an electric effect of moving magnets? तो जो जैसा मैंने आपको बताया कि इलेक्ट्रिसिटी का उपयोग करके हम लोग मैग्नेटिज्म को पैदा करते हैं, ठीक उसी प्रकार से यदि मैग्नेट को यूज करें, उसको मूव कराएं, तो हम लोग यहाँ पर इलेक्ट्रिसिटी को भी जनरेट कर सकते हैं। तो उसी को हम लोग क्या बोलेंगे, electric effect of moving magnets. तो ये आपको डिटेल में आगे समझ में आएगा। In this chapter we will study magnetic field and such electromagnetic effects. तो यहाँ पर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इफेक्ट्स के बारे में हम लोग को पढ़ना है। We shall also study about electromagnets and electric motor. तो हम लोग इस चैप्टर में आगे पढ़ने वाले कि इलेक्ट्रोमैग्नेट्स क्या होता है, इलेक्ट्रोमैग्नेट्स का फॉर्मेशन कैसे होता है, इलेक्ट्रिक मोटर क्या होता है, इसका फॉर्मेशन कैसे होता है, ये किस प्रिंसिपल पे कार्य करता है, साथ ही साथ साथ ही साथ कैसे इसका फंक्शन होता है, क्या बनावट होता है, सारी बातों को हम लोग को आगे पढ़ना है। Which involve the magnetic effect of electric current. तो आप देख सकते हैं जो मोटर है या फिर इलेक्ट्रोमैग्नेट है, ये किस पे कार्य कर रहा है, magnetic effect of electric current. मतलब यहाँ पर हम लोग इलेक्ट्रिक करंट का यूज कर रहे हैं और उससे मैग्नेटिक इफेक्ट देखने को मिलता है। इसी के साथ आपको यह भी पढ़ना है electric generator which involve the electric effect of moving magnet.
यहाँ पर हम लोग जनरेटर में यह देखेंगे कि किस प्रकार से इलेक्ट्रिसिटी को पैदा किया जाता है मूविंग मैग्नेट्स के द्वारा। इसका मतलब यहाँ पर इलेक्ट्रिसिटी पैदा होगा मूविंग मैग्नेट्स के द्वारा, मतलब मैग्नेटिक इफेक्ट के द्वारा, मैग्नेट के द्वारा इलेक्ट्रिक इफेक्ट पैदा होगा जनरेटर्स में, और मोटर में ELECTRIC CURRENT के द्वारा मैग्नेटिक इफेक्ट पैदा होगा। तो इसमें आप कंफ्यूज ना हो। यहाँ आप देख सकते हैं हैंस ओर्स्टेड के बारे में बताया गया है, one of the leading scientist of the nineteen century, played a crucial role in understanding electromagnetism. In 1820, he accidentally discovered that a compass needle got deflected when an electric current passed through a metallic wire placed nearby. Through his observation, Oersted showed that electricity and magnetism were related phenomena. तो आप देख सकते हैं ओर्स्टेड ने यह बताया कि इलेक्ट्रिसिटी और मैग्नेटिज्म क्या है, एक दूसरे से रिलेटेड हैं। His research later created technology such as radio, television and fibre optics. तो आप देख सकते हैं उन्हीं के रिसर्च के आधारित रेडियो, टेलीविजन और फाइबर ऑप्टिक्स का निर्माण हुआ। The unit of magnetic field strength is named the Oersted in his honour. तो ये येलो बॉक्स से कोई खास प्रश्न आपको आता नहीं है, एक दो प्रश्न आप यहाँ से देख सकते हैं। तो मैं मिलता हूँ मुख्य मुख्य प्रश्नों के साथ आगे के वीडियो में, तो आप आगे के वीडियोस को जरूर देखें। धन्यवाद। ये वीडियो साइंस CLASS 10 चैप्टर 13 का पार्ट 2 है और अब हम लोग पढ़ने वाले हैं magnetic field and field lines. Magnetic field क्या होता है, फील्ड लाइंस क्या होते हैं। We are familiar with the fact that a compass needle gets deflected when brought near a bar magnet. तो सबसे पहले मैं आपको एक बार मैग्नेट दिखाता हूं, फिर एक आपको कंपास दिखाता हूं। तो आप यहां पर देख सकते हैं ये है बार मैग्नेट। इस प्रकार से बार मैग्नेट होता है जिसमें आप देख सकते हैं एक है साउथ पोल और दूसरा क्या है नॉर्थ पोल। और आप देख सकते हैं ये छोटे-छोटे यहाँ पर कंपास रखे गए हैं। बेसिकली कंपास होते क्या हैं, तो कंपास में आप देखेंगे कि इसमें भी एक छोटा सा बार मैग्नेट लगा होता है और ये बार मैग्नेट यहाँ आप देखेंगे कि किस प्रकार से अलग-अलग डायरेक्शन में है। आप देख लीजिए इसका डायरेक्शन ऐसा है, इसका डायरेक्शन ऐसा है। तो ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि ये जो बार मैग्नेट है उसके मैग्नेटिक फील्ड से ये प्रभावित हो रहे हैं और उस प्रकार से इनका डायरेक्शन आप देख सकते हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर यही लिखा गया है, familiar with the fact that a compass needle gets deflected. एक कंपास नीडल क्या हो जाएगा, डिफ्लेक्ट हो जाएगा। कैसे डिफ्लेक्ट हो जाएगा? When brought near a bar magnet. एक बार मैग्नेट के यदि नजदीक लाया जाएगा तब उसमें डिफ्लेक्शन देखा जा सकता है। A compass needle is in fact a small bar magnet. ये मैंने आपको पहले ही बढ़ा दिया कि कंपास नीडल क्या होता है, एक छोटा बार मैग्नेट होता है।
The ends of the compass needle points approximately towards north and south direction. तो आप देखेंगे कि इसका दो एंड्स है, एक साउथ डायरेक्शन की ओर होता है तो दूसरा नॉर्थ डायरेक्शन की ओर होता है। The end pointing towards north is called north pole और जो एंड साउथ की ओर होता है उसे हम लोग क्या बोलते हैं? साउथ पोल। तो ये मैंने आपको बता दिया कि जिस प्रकार से बार मैग्नेट में नॉर्थ पोल और साउथ पोल होता है तो कंपास में छोटा सा बार मैग्नेट ही लगा होता है, इसलिए उसका जो नॉर्थ सीकिंग पॉइंट है उसको हम लोग बोलते हैं नॉर्थ पोल, और जो साउथ की ओर टुवर्ड्स साउथ होता है उसे हम लोग क्या बोलते हैं? South pole. Through various activities we have observed that like poles repel while unlike pole of magnet attract each other. तो ये आप पहले से भी जानते हैं, लेकिन मैं इसको आपको बता देता हूँ। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर एक बार मैग्नेट है और ये भी एक बार मैग्नेट है। यहाँ पर नॉर्थ है और ये क्या है? साउथ है। तो जब नॉर्थ पोल को साउथ पोल के पास लाया जाएगा तो ये एक दूसरे को अट्रैक्ट करेगा, क्योंकि ये अनलाइक पोल है। तो अनलाइक पोल एक दूसरे को क्या करता है? अट्रैक्ट करता है। आप देख सकते हैं यहाँ पर किस प्रकार से मैग्नेटिक फील्ड लाइंस भी बनाए गए हैं जो कि अट्रैक्शन को दिखा रहा है। यहाँ पर आप देख सकते हैं लाइक पोल है, ये है नॉर्थ और ये क्या है? नॉर्थ, और ये एक दूसरे को रिपेल कर रहा है, एक दूसरे को दूर भगा रहा है। आप देख सकते हैं यहाँ पर। तो अनलाइक पोल एक दूसरे को क्या करता है? अट्रैक्ट, और लाइक पोल क्या करता है? एक दूसरे को रिपेल करता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं एक मैग्नेट को दिखाया गया, बार मैग्नेट को, और उसके मैग्नेटिक फील्ड लाइंस को दिखाया गया। इसके लिए एक एक्टिविटी भी कराया गया, वो मैं आपको बताता हूँ। तो सबसे पहले हम लोग समझने का कोशिश करते हैं कि मैग्नेटिक फील्ड क्या है। तो आप देखें कि एक मैग्नेट का जहाँ तक इन्फ्लुएंस होता है, जहाँ तक वह प्रभाव करेगा, या तो अट्रैक्ट करने का या तो रिपेल करने का, उसे हम लोग क्या बोलेंगे? मैग्नेटिक फील्ड। जैसे कि मान लीजिए ये यहाँ पर मैग्नेट रखा हुआ है और आप यहाँ पर कोई लोहे की चीज़ रखते हैं या फिर यहाँ पर रखते हैं, यहाँ पर रखते हैं, तो आप देखेंगे कि यहाँ पर ये ज़्यादा अट्रैक्ट कर रहा है, यहाँ पर कम अट्रैक्ट कर रहा है और यहाँ भी कम अट्रैक्ट कर रहा है। और जैसे जैसे दूरी बढ़ते जाएगा इसका फील्ड क्या होगा? कमज़ोर होता जाएगा और ये फिर अट्रैक्शन इसमें नहीं होगा। कहने का क्या मतलब है कि कोई मैग्नेट का जहाँ तक प्रभाव होता है, जहाँ तक इन्फ्लुएंस होता है, उसे हम लोग क्या बोलते हैं? मैग्नेटिक फील्ड कहते हैं। और ये मैग्नेटिक फील्ड होता है उसे हम लोग मैग्नेटिक फील्ड लाइन के जरिए दिखाते हैं। तो मैग्नेटिक फील्ड लाइन क्या होता है उसको हम लोग समझने के लिए एक प्रयोग करेंगे यहाँ पर। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर इस एक्टिविटी को दिखाया गया है, एक्टिविटी 13.2। कुछ खास करना नहीं, एक वाइट पेपर लेना है, उसमें बार मैग्नेट को आपको चिपका देना है और आयरन का बुरादा या आयरन फिलिंग्स जिसको कहते हैं, मतलब एकदम छोटे-छोटे टुकड़े, उसको क्या करना है आपको यहाँ पर छिड़कना है। और जैसे आप छिड़केंगे तो आप देखेंगे कि यहाँ एक खास पैटर्न बन जाता है, इस प्रकार से एक पैटर्न बन रहा है। इसे मैं आपको दिखा देता हूँ।
तो आप देखेंगे इस प्रकार का एक खास पैटर्न बन जाएगा जिसको लाइंस के थ्रू दिखाया गया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं अपने बुक में इसको इस प्रकार से दिखाया गया है। तो ये लाइंस के थ्रू ये खास पैटर्न आपको देखने को मिलेंगे, जैसा कि यहाँ पर आप देख सकते हैं। इन्हीं को हम लोग कहते हैं magnetic field lines. The iron filings arrange themselves in a pattern as shown here. यहाँ पर जैसा कि दिखाया गया है उस प्रकार से आयरन फिलिंग्स, आयरन का बुरादा सज जाएगा। Why do the iron filings arrange in such pattern? तो आयरन फिलिंग ऐसे पैटर्न में क्यों सज जाता है? क्योंकि ये जो मैग्नेटिक फील्ड है वो इसी पैटर्न में होता है, इस कारण से आयरन फिलिंग भी क्या हो जाता है, इस प्रकार से वह सज जाता है। What does this pattern demonstrate? और यह पैटर्न क्या डेमोन्स्ट्रेट करता है? तो ये पैटर्न हम लोग को दिखा रहा है मैग्नेटिक फील्ड लाइन या फिर मैग्नेट के इन्फ्लुएंस को दिखा रहा है कि किस प्रकार से वह अपना प्रभाव दिखाता है, मैग्नेटिक फील्ड को दिखाता है लाइंस के जरिए। The magnet exerts its influence in the region surrounding it. तो आपको मैंने पहले बता दिया कि कोई एक मैग्नेट है तो अपने सराउंडिंग रीजन में वह क्या करेगा, कुछ इन्फ्लुएंस को लगाएगा, एक्सर्ट करेगा। Therefore the iron filing experience a force, और इसी कारण से आयरन फिलिंग क्या करेगा, एक फोर्स को एक्सपीरियंस करेगा। The force surrounding the surrounding a magnet, sorry इसको पढ़ता हूँ, the force thus exerted makes iron filing to arrange in a pattern. और आप देख सकते हैं ये जो मैग्नेट है, इसका जो मैग्नेटिक फील्ड है वह जिस पैटर्न में होगा उसी पैटर्न में फिर ये आयरन फिलिंग क्या हो जाते हैं, सज जाते हैं। The force thus exerted makes iron filings to arrange in a pattern. और यही जो पैटर्न है वह मैग्नेटिक फील्ड लाइन का पैटर्न है, जो कि मैं आपको बार-बार बता रहा हूँ। The region surrounding a magnet in which the force of the magnetic magnet can be detected is said to have a magnetic field. तो आप देख सकते हैं the region surrounding a magnet in which the force of magnet can be detected. जहां तक मैग्नेट का फोर्स को डिटेक्ट किया जा रहा है, जहां तक मैग्नेट का पावर, अ, का इन्फ्लुएंस है, उसे ही हम लोग क्या बोलते हैं, मैग्नेटिक फील्ड। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न आप यहाँ से देख सकते हैं, व्हाट इज मैग्नेटिक फील्ड, तो इसका आंसर देख सकते हैं the region surrounding a magnet, वह रीजन जो कि किसी मैग्नेट को सराउंड कर रहा है, in which the force of the magnet can be detected, जहां तक मैग्नेट का फोर्स का इन्फ्लुएंस है, is said to have a magnetic field, उसे हम लोग क्या बोलते हैं, मैग्नेटिक फील्ड कहते हैं। The lines along with The iron filings align themselves represents magnetic field lines. तो यहाँ से एक और प्रश्न आता है कि मैग्नेटिक फील्ड लाइन क्या है। तो आप देखें कि ये जो मैग्नेट का पावर है या फिर बोलेंगे कि जो मैग्नेट का आपका फील्ड है वह एक खास पैटर्न में होता है। और ये कैसा पैटर्न है आप देख सकते हैं ऐसा, जो मैंने आपको अभी ये देखिए इस प्रकार का ये खास पैटर्न है, यहाँ देख सकते हैं आप, जो कि किस रूप में है, लाइंस के रूप में है। मतलब ये जो इसका पावर लग रहा है, ये जो इसका फोर्स लग रहा है, ये इस पैटर्न में लग रहा है। इसे ही हम लोग कहते हैं मैग्नेटिक फील्ड लाइंस। तो यहाँ से एक बात क्लियर हो जाता है कि ये जो मैग्नेटिक फील्ड है वह खास पैटर्न में होता है और उस पैटर्न को हम लोग क्या बोलेंगे, फील्ड लाइंस। तो आप देख सकते हैं ये खास पैटर्न हम लोग ने बुरादा छिड़क के, आयरन का बुरादा को छिड़क के प्राप्त किया था। तो इन मैग्नेटिक फील्ड लाइंस को कुछ और तरीका है जिसके द्वारा हम प्राप्त कर सकते हैं। Are there other ways of obtaining magnetic field lines around a bar magnet? तो ये बार मैग्नेट के अराउंड हम लोगों ने मैग्नेटिक फील्ड लाइंस को प्राप्त किया था। तो क्या कोई और मेथड है? तो आप देख सकते हैं एक्टिविटी को दिखाया गया है, मैं उसे बता रहा हूँ आपको। तो इस एक्टिविटी में आपको क्या करना है, इस एक्टिविटी में भी आपको बार मैग्नेट इस प्रकार से लेना है। तो बार मैग्नेट आप लेंगे तो एक है साउथ पोल और दूसरा क्या है, नॉर्थ पोल। और इसके बाद आपको इस प्रकार से कंपास को सजाते जाना है। आपको सटा सटा के कंपास को सजाना है। तो कंपास में आप देखेंगे कि कंपास में भी दो डायरेक्शन है, एक होता है साउथ और एक क्या होता है नॉर्थ। तो आप देखेंगे जो कंपास का साउथ पोल है और ये जो बार मैग्नेट है उसका नॉर्थ पोल है, वो एक दूसरे को अट्रैक्ट करेंगे। फिर आप जब नेक्स्ट कंपास रखेंगे तो उसका साउथ पोल और फिर नॉर्थ पोल, फिर साउथ पोल नॉर्थ पोल, इस प्रकार से आप देखेंगे कि साउथ पोल नॉर्थ पोल, फिर साउथ पोल और नॉर्थ पोल, और फिर वापस क्या गया नॉर्थ पोल और साउथ पोल। तो इस प्रकार से आप देखेंगे कि एक यहाँ पर पैटर्न आपको दिखेगा। अब आप इसको एक लाइन यदि खींचते हैं तो देखेंगे कि इस प्रकार से आपको मैग्नेटिक फील्ड लाइन यहाँ पर देखने को मिलेगा। तो यही यहाँ एक्टिविटी में भी दिखाया गया है आपके बुक में, यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ देख सकते हैं साउथ पोल है, नॉर्थ पोल है, ये बार मैग्नेट, और यहाँ पर कंपास को जो हम सजाएँगे तो कंपास में भी दो पोल, एक है साउथ और एक है नॉर्थ। तो ये मैंने बता दिया कि नॉर्थ पोल और साउथ पोल एक दूसरे को अट्रैक्ट करेंगे, तो इस प्रकार से ये यहाँ सट रहा है। तो आप देखेंगे कि इसमें खास डिफ्लेक्शन हो रहा है। ये आपके मन के अनुसार डिफ्लेक्शन नहीं होगा, बल्कि इसका जो फील्ड है उस हिसाब से यहाँ पर डिफ्लेक्शन होगा। कहने का ये मतलब है कि ये तो सीधा होना चाहिए था, लेकिन ये सीधा नहीं होकर इस प्रकार से यहाँ अपने आप ही इसमें डिफ्लेक्शन होगा। फिर आप जब नेक्स्ट लिखे रखेंगे तो इस प्रकार से यहाँ सीधा नहीं बनेगा, बल्कि ये इस प्रकार से यहाँ पर बनेगा। फिर आप नेक्स्ट कंपास रखेंगे तो ऐसे आपको एक पैटर्न बनेगा और आप इसको यदि इस, इस प्रकार से इस लाइन को मिलाते हैं तो आप देख सकते हैं यहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड लाइन का यहाँ पर पैटर्न को दिखाया गया है। तो मैग्नेटिक फील्ड लाइन में एक खास पैटर्न होता है जिसके कुछ प्रॉपर्टीज भी होते हैं, उसको हम लोग नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है एग्जामिनेशन के लिए। तो मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। ये वीडियो साइंस क्लास 10 चैप्टर 13 का पार्ट 4 है। इसके पहले पार्ट्स को आप जरूर देखें। और अब हम लोग बढ़ने वाले हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक की ओर, और, और यह टॉपिक है magnetic field due to a current carrying conductor. कहने का मतलब है कि यदि एक कंडक्टर वायर है जिसमें करंट फ्लो कर रहा है तो उसके चारों ओर मैग्नेटिक फील्ड बनेगा, उसी को हम लोग पढ़ने वाले हैं। In activity 13.1 we have seen that an electric current through a metallic conductor produces a magnetic field around it. तो आप देख सकते हैं एक करंट कैरिंग कंडक्टर है जिसमें करंट फ्लो हो रहा है, तो इसके चारों ओर मैग्नेटिक फील्ड बनेगा। ये हम लोगों ने एक्टिविटी 13.1 में पढ़ा है। In order to find the direction of the field produced, let us repeat the activity in the following way. तो जैसे मैंने इसके पहले वीडियो में बताया, यहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन या फिर बोले मैग्नेटिक फील्ड लाइंस का डायरेक्शन का बहुत इंपॉर्टेंस है, उसे बहुत सारे रूल्स हैं, इसलिए हम लोगों को मैग्नेटिक फील्ड लाइंस के डायरेक्शन को अच्छी प्रकार से समझना होगा। तो आप देख सकते हैं इसको समझाने के लिए एक एक्टिविटी कराया गया है। Take a long straight copper wire, आपके copper wire, straight copper wire लेना है। जिस प्रकार से आप देख सकते हैं यहाँ पर कॉपर वायर लिया गया है और साथ ही साथ 2 और 3 सेल्स आपको 1.5 वोल्ट के 2-3 सेल लेने हैं, प्लग की लेना है और सबको एक सीरीज में आपको कनेक्ट कर देना है, जैसे कि यहाँ पर फिगर में दिखाया गया है। तो यहाँ आप देख सकते हैं फिगर, यहाँ पर स्ट्रेट वायर है, यहाँ पर की आपका जोड़ दिया गया है और ये इस, इस प्रकार से यहाँ पर सेल्स को जोड़ा गया है। Place the straight wire parallel to and over a compass needle. साथ ही साथ आपको एक कंपास नीडल लेना है, इस प्रकार से ये कंपास नीडल रहेगा और इसके पैरेलल में वायर को इसको गुजारना है। मतलब कंपास नीडल आप नीचे रख दें और उसके पैरेलल में ओवर अ कंपास नीडल आपको इसको गुजारना है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर यह व्यवस्था की गई है, कंपास नीडल नीचे रखा गया है और इस नीडल में अभी ये डिफ्लेक्शन शो कर रहा है, लेकिन ये नीडल सीधा था पहले, इस प्रकार से था और उसी के ऊपर से ये वायर को यहाँ पर गुजारा गया है।
अब आपको क्या करना है, ऑब्जर्व द डायरेक्शन. इसके बाद आपको स्विच ऑन कर देना है। Observe the direction of deflection. तो शुरू में ये सीधा था, ये जो कंपास नीडल है वह सीधा था, लेकिन जैसे ही इसमें करंट पास होगा, observe the direction of deflection of the north pole of the needle. तो नीडल में जैसे कि मैंने बताया दो पोल होगा, एक होगा नॉर्थ और दूसरा क्या होगा साउथ। तो आपको उसके डिफ्लेक्शन को देखना है, उसके डायरेक्शन को देखना है। If the current flows from north to south, यदि करंट क्या कर रहा है, नॉर्थ से साउथ की ओर फ्लो कर रहा है। आप देख सकते हैं यहाँ नॉर्थ बनाया गया है, साउथ बनाया गया है, यहाँ पर ईस्ट और ये क्या है west. If the current flows from north to south as shown here, the north pole of the compass needle would move towards the east. तो आप देख सकते हैं यदि ये नॉर्थ से, यहाँ देख सकते हैं इस प्रकार से करंट फ्लो हो रहा है नॉर्थ से साउथ की ओर, ऐसे करंट फ्लो हो रहा है यहाँ पर। तो इस प्रकार से यदि करंट फ्लो होगा तो आप देखेंगे कि ये इस कंपास का जो नॉर्थ पोल है वह ईस्ट की ओर आपका मुड़ जाएगा। यहाँ हम देख सकते हैं ये ईस्ट की ओर ये मुड़ जा रहा है। यहाँ देख सकते हैं ये जो दिखाया गया है ये करंट का डायरेक्शन दिखाया गया है और ये नीडल है आपका, इस प्रकार से नीडल था, ये है साउथ, ये है नॉर्थ। तो जब इसमें करंट पास कराया जा रहा है, यहाँ पर आप देख सकते हैं ये नॉर्थ से साउथ की ओर करंट है और आप देख सकते हैं ये जो नॉर्थ पोल है वह ईस्ट की ओर मुड़ गया है। अब आपको करना क्या है, अब आपको ये जो, अ, सेल है उसका जो डायरेक्शन उसको चेंज कर देना है, जो कि माइनस था उसको प्लस कर देना है, प्लस है उसको माइनस करना है। जैसे देख सकते हैं आप प्लस है ये माइनस है, इसको आप माइनस और प्लस इस प्रकार से चेंज करेंगे। जैसे ही इसको आप चेंज करेंगे करंट का डायरेक्शन भी क्या हो जाएगा, बदल जाएगा। शुरू में आपने देखा कि करंट इस प्रकार से आ रहा है और अब करंट का डायरेक्शन क्या हो गया, इस प्रकार से हो गया। Observe the change in the direction of deflection of the needle. You will see that now the needles move in opposite direction, that is towards the west. तो थोड़ा सा मैं इसको ऊपर भी पढ़ देता हूँ। Replace the cell connection in the circuit. तो जैसे मैंने बताया आपको प्लस से माइनस और माइनस से प्लस कर देना है, तो आपका जो करंट का डायरेक्शन है वह भी बदल जाएगा। पहले आप देख सकते हैं ये है करंट का डायरेक्शन और अब क्या करंट का डायरेक्शन हो गया ये। This would result in the change of the direction of current through the copper wire. इससे कॉपर वायर का जो में करंट का डायरेक्शन है वह क्या हो गया, change. That is from south to north. तो अब ये हो गया साउथ से नॉर्थ, इस प्रकार से हो गया। यह साउथ से किधर जा रहा है, नॉर्थ की ओर, और अभी किधर से आ रहा था, नॉर्थ से साउथ की ओर आ रहा था। तो आप देखेंगे कि यहाँ पर करंट का डायरेक्शन जो पहले था, अब करंट का डायरेक्शन चेंज हो गया। तो क्या करंट की डायरेक्शन से ये जो डिफ्लेक्शन है उस पर अंतर आता है?
तो आप देखेंगे यहाँ पर शुरू में जब करंट का डायरेक्शन नॉर्थ से साउथ था तो इसका डिफ्लेक्शन हम लोग सिर्फ एक छोर को देखेंगे ताकि हम लोग को डिफ्लेक्शन का अंदाजा लगे। तो आप देखेंगे ईस्ट की ओर मुड़ रहा है, आप देख सकते हैं ये ईस्ट की ओर जा रहा है। तो यदि करंट का डायरेक्शन बदल दिया जाए तो क्या इसका डिफ्लेक्शन पर कोई प्रभाव पड़ेगा? तो हाँ, इसका डिफ्लेक्शन पे कोई प्रभाव पड़ा और ये वेस्ट की ओर यहाँ आप देख सकते हैं मुड़ना शुरू हो गई। जो नॉर्थ पॉइंटर था वह वेस्ट की ओर जा रहा है। इसका क्या मतलब हुआ? इसका यह मतलब हुआ कि जो करंट का डायरेक्शन है और ये जो मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन है उसका संबंध होता है। मतलब यदि करंट के डायरेक्शन को चेंज कर दिया जाए तो ये जो डिफ्लेक्शन है या फिर बोले मैग्नेटिक फील्ड है उसका डायरेक्शन भी क्या हो जाएगा, चेंज हो जाएगा। तो ये हम लोग आगे पढ़ने वाले हैं। It means that the direction of magnetic field produced by the electric current is also reversed. इसका मतलब क्या हुआ, ये जो मैग्नेटिक फील्ड है उसका जो डायरेक्शन है वह किस पे निर्भर करता है, तो वह करंट पर निर्भर करेगा। आप देखेंगे कि यहाँ पर यह बदल जा रहा है। पहले ये करंट का डायरेक्शन अलग है, अभी करंट का डायरेक्शन अलग है। पहले मैग्नेटिक फील्ड अलग डायरेक्शन में था, अभी मैग्नेटिक फील्ड अलग डायरेक्शन में है। इसका सीधा मतलब हो गया कि जो मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन है वह करंट पर निर्भर करता है। यदि करंट का डायरेक्शन बदल दिया जाए तो मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन भी क्या हो जाएगा, चेंज हो जाएगा। मैं वीडियोस टॉपिक वाइज बना रहा हूँ तो ये तो इस वीडियो में कवर नहीं हो पाएगा, तो ये मैं आपको आगे पढ़ाऊंगा। मिलता हूँ मैं नेक्स्ट वीडियो में। ये वीडियो साइंस CLASS 10 चैप्टर 13 का पार्ट 5 है। इसके सारे पार्ट्स को आप देखें तभी आपको सारी बातें समझ में आएंगी। अब हम पढ़ने वाले हैं magnetic field due to a current through a straight conductor. तो हम लोगों ने अभी तक पढ़ लिया कि यदि एक कंडक्टर वायर है उसमें करंट फ्लो कराया जाए तो उसके चारों ओर मैग्नेटिक फील्ड बनेगा। लेकिन इस मैग्नेटिक फील्ड का पैटर्न क्या होगा इसको समझने के लिए हम लोग अब अलग-अलग कंडीशन में इसको पढ़ेंगे। तो सबसे पहला कंडीशन हो गया मैग्नेटिक फील्ड जो पैदा हो रहा है due to conductor through straight conductor. तो यहाँ पर एक स्ट्रेट कंडक्टर हम लोगों को लेना है, एक सीधा कंडक्टर लेना है और उसमें देखना है करंट को फ्लो कराना है और फिर चारों ओर जो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस बनेंगे उसका स्टडी हम लोगों को करना है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर लिखा हुआ है what determines the pattern of the magnetic field generated by a current through a conductor. तो एक कंडक्टर में यदि हम लोग करंट फ्लो कराएंगे तो उसके चारों ओर जो मैग्नेटिक फील्ड जनरेट होगा उसके पैटर्न को कौन डिटरमाइन करता है, तो यह बात हम लोग आगे जानेंगे। Does the pattern depend on the shape of the conductor? तो क्या यह जो हम लोग स्ट्रेट वायर ले रहे हैं या इसको लूप बना के ले रहे हैं, इससे भी उसका जो पैटर्न है मैग्नेटिक फील्ड का डिपेंड करेगा उस पर, उसके शेप पे डिपेंड करेगा या फिर नहीं करेगा। Does the pattern of magnetic field depends on the shape of the conductor? कि ये जो मैग्नेटिक फील्ड का पैटर्न जो बन रहा है यह इस कंडक्टर के शेप पे निर्भर करता है क्या? यदि हम लोग इसको अलग-अलग शेप में लें, जैसे कि स्ट्रेट लाइन लें, इसको लूप बना के लें, तो क्या इसका जो मैग्नेटिक फील्ड है या फिर बोलें कि मैग्नेटिक फील्ड का पैटर्न है वह उस पर डिपेंड करता है, ये भी हम लोगों को पता चलेगा। We shall investigate this with an activity. तो इसको हम लोग इस एक्टिविटी में देखने वाले हैं। We shall first consider the pattern of the magnetic field around a straight conductor carrying current. तो हम लोगों ने देखा कि अलग-अलग शेप में हम लोगों को कंडक्टर वायर को लेना है। तो सबसे पहला हम लोग शेप जो लेंगे वह कैसा होगा, स्ट्रेट कंडक्टर होगा। और उसके बाद हम लोग लूप लेंगे। स्ट्रेट इस प्रकार से हो गया आपका, या सीधा इस प्रकार से करिए और लूप ऐसे इसको गोल बना दीजिए तो ये लूप हो जाएगा। तो ये अलग-अलग इसके शेप में हम लोग देखेंगे। तो आप देख सकते हैं इसके लिए एक्टिविटी कराया गया है। ठीक उसी प्रकार से take a battery, a variable resistance, an ammeter, key plug, ये सारा चीज आपको ले सकते हैं, plug key and a long straight thick copper wire. और इसको आपको लेना क्या है, एक लॉन्ग थिक कॉपर का वायर भी लेना है। Insert the thick wire through the centre normal to the plane of a rectangular cardboard. तो आपको क्या करना है, कार्डबोर्ड लेना है इस प्रकार से, इस प्रकार से इसको कार्डबोर्ड के लीजिए, इसको सेंटर में एक छेद कर दीजिए और यहाँ पर एक स्ट्रेट आपको कॉपर वायर को यहाँ जैसे बताया गया है इसको इंसर्ट कर देना है नॉर्मल, मतलब ये क्या होना चाहिए, इस प्रकार से ये सीधा होना चाहिए। Take care that the cardboard is fixed and does not slip up और डाउन। तो ये आपको फिक्स करना है अच्छा से। तो इस प्रकार से आप देख सकते हैं ये फिगर यहाँ पर दिखाया गया है किस प्रकार से यहाँ पर एक कार्डबोर्ड लिया गया है और इसको कैसे यहाँ कॉपर वायर आप देख सकते हैं यहाँ से यहाँ पर कॉपर वायर को फिक्स किया गया है। Connect the copper wire vertically between the points X and Y. तो ये पॉइंट एक्स और वाई के बीच में आप इसको लगा सकते हैं as shown here in series with the battery plug की, ये सारा आप लगा सकते हैं, प्लग है कि ये, ये सारा बैटरी है, मीटर है, ये सारा चीज़ आप लगाएँगे। अब आपको करना क्या है, ठीक उसी प्रकार से हम लोगों को देखना है कि यदि यहाँ पर करंट फ्लो कराएँगे तो करंट यदि फ्लो कराएँगे तो ये जो वायर है इसके चारों ओर मैग्नेटिक फील्ड बनेगा। तो मैग्नेटिक फील्ड को आप आँखों से तो देख नहीं सकते हैं, तो इसके लिए क्या कर सकते हैं आप, यहाँ पर जैसे हम लोगों ने मैग्नेटिक फील्ड लाइंस को देखने के लिए या तो स्प्रिंकल किया था आयरन के बुरादा को, या फिर हम लोग क्या कर सकते हैं, यहाँ पर नीडल का उपयोग कर सकते हैं और उससे मैग्नेटिक फील्ड लाइंस को देख सकते हैं। Sprinkle some iron filings uniformly on the cardboard. तो जैसा हम लोगों ने बार मैग्नेट के फील्ड को देखने के लिए आयरन फिलिंग्स को स्प्रिंकल किया था, यहाँ भी स्प्रिंकल कर सकते हैं, आप देख सकते हैं यहाँ पर। Keep the variable of the rheostat at a fixed position and note the current through the ammeter. आपको रियोस्टेट को फिक्स करना है, उसके वेरिएबल को फिक्स करना है और उसके बाद आपको जो एमीटर से करंट फ्लो हो रहा है उसको देखना है, उसको नोट करना है। क्लोज द की, की आपको क्लोज करना है जिससे कि वहाँ पर करंट फ्लो होना शुरू हो जाएगा। और आपको यह ध्यान देना है, ensure that the copper wire placed between the point X and Y remains vertically straight. आपको यह ध्यान देना है कि ये जो बोर्ड में आपने वायर को लगाया है वह वर्टिकली सीधा हो, ऐसा नहीं कि वो टेढ़ा हो। जेंटली टैप द कार्डबोर्ड, आपने आयरन फिलिंग्स को कार्डबोर्ड पर डाल दिया गया दिया है, अब उसको टैप करें, धीरे धीरे इस प्रकार से टैप करें। Observe the pattern of the iron filling, तो आपको यहाँ पर आयरन फिलिंग का एक पैटर्न मिलेगा। You would find that the iron fillings again sorry align themselves showing a pattern of concentric circles around the copper wire. तो आप देखेंगे कि यहाँ पर कंसेंट्रिक सर्कल्स के रूप में यहाँ पर आयरन फिलिंग्स क्या हो जाएँगे, सज जाएँगे। तो जैसा कि हम लोगों ने बार मैग्नेट में प्रयोग किया था कि किस प्रकार से बार मैग्नेट लिया था और बार मैग्नेट के चारों ओर आयरन फिलिंग्स को स्प्रिंकल किया था, तो एक खास पैटर्न मैग्नेटिक फील्ड लाइंस का देखा था। तो आप देखेंगे कि ये करंट कैरिंग कंडक्टर के आजू-बाजू भी एक खास पैटर्न आपको दिखेगा मैग्नेटिक फील्ड लाइंस का। What do these concentric circle represent? तो ये जो कंसेंट्रिक सर्कल हैं वह क्या रिप्रेजेंट कर रहे हैं, तो मैग्नेटिक फील्ड लाइन को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। They represent the magnetic field lines. इसका मतलब क्या हुआ, यदि ये करंट कैरिंग कंडक्टर है, इससे हम लोग करंट, मतलब ये कंडक्टर से हम लोग करंट फ्लो करा रहे हैं, तो आप देखेंगे कि इसके चारों ओर मैग्नेटिक फील्ड बन रहा है और उसके पैटर्न को हम यहाँ पर आसानी से देख सकते हैं आयरन के बुरादा का प्रयोग करके। साथ ही साथ यहाँ पर आप यदि नीडल का प्रयोग करना चाहेंगे तो आप इसका भी प्रयोग कर सकते हैं, जो मैंने आपको बताया था कि कैसे आप यहाँ पर एक कंपास का प्रयोग करके और उससे भी पैटर्न को प्राप्त कर सकते हैं। How can the direction of the magnetic field be found? तो अब आपको तो पता है कि ये जो वायर है इसमें करंट का डायरेक्शन या तो ऊपर की ओर होगा या तो नीचे की ओर होगा। तो करंट का डायरेक्शन तो आपको पता है, लेकिन मैग्नेटिक फील्ड लाइंस का डायरेक्शन क्या है इसके, इसको पता करने के लिए place a compass at a point say P over a circle, observe the direction of the needle. तो आपको यहाँ कंपास का यूज करना है और नीडल में जो डायरेक्शन है नॉर्थ पोल का उसको आपको ऑब्जर्व करना है। The direction of the north pole of the compass needle would give the direction of the field line. और यहाँ जो नॉर्थ पोल का जो डायरेक्शन है वही यहाँ मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन होगा, जो कि मैंने आपको पहले पढ़ाया है कि नॉर्थ से हम लोग क्या लेंगे, साउथ की ओर ये डायरेक्शन लेते हैं। कन्वेंशनली आपको याद रखना है कि मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन नॉर्थ से क्या होगा, साउथ की ओर। तो आपको यहाँ पर देखना होगा कि ये इस प्रकार से हो रहा है या इस प्रकार से हो रहा है। तो इसको आपको ध्यान देना है यहाँ पर कि करंट का डायरेक्शन क्या है और मैग्नेटिक फील्ड लाइंस का डायरेक्शन क्या है। Give the direction of the field lines produced by electric current through the straight wire at point P. Show the direction by an arrow. Does the direction of magnetic field lines get reversed if the direction of current through the straight copper wire is reversed? तो आप देखेंगे कि मैग्नेटिक, ये जो वायर है इसमें करंट का डायरेक्शन और मैग्नेटिक फील्ड लाइंस का डायरेक्शन एक खास पैटर्न में होगा। जैसे ही आप करंट के डायरेक्शन को चेंज करेंगे, मैग्नेटिक फील्ड लाइन के डायरेक्शन भी क्या हो जाएँगे, चेंज हो जाएँगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि किस प्रकार से ये जो कंडक्टर वायर है इसमें करंट का ये डायरेक्शन है। तो करंट का डायरेक्शन आप देख सकते हैं ऊपर की ओर है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर ये जो कॉन्सेंट्रिक मैग्नेटिक फील्ड लाइंस है इस प्रकार से इसका डायरेक्शन आप देख सकते हैं यहाँ इस प्रकार से है। तो आप देखेंगे कि यदि ये करंट का डायरेक्शन ऊपर है तो ये जो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस का डायरेक्शन है इस प्रकार से है। लेकिन ये करंट का डायरेक्शन यदि आप नीचे कर देंगे तो मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन क्या हो जाएगा, ये बदल जाएगा, इस प्रकार से हो जाएगा। तो आपको ये याद रखना होगा कि जैसे ही हम लोग करंट का डायरेक्शन बदलते हैं मैग्नेटिक फील्ड लाइंस का डायरेक्शन बदल जाता है। लेकिन आपको ये भी याद रखना है अब कि करंट का डायरेक्शन ऊपर होगा तो मैग्नेटिक फील्ड लाइन का डायरेक्शन किधर होगा, ये आपको याद रखना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर करंट का डायरेक्शन नीचे है तो मैग्नेटिक फील्ड लाइन इस प्रकार से है, मैग्नेटिक फील्ड लाइन का डायरेक्शन इस प्रकार से है। तो इसको हम लोगों को राइट हैंड थंब रूल के द्वारा याद भी करना है, Maxwell right hand thumb rule, तो उसको हम लोग आगे पढ़ेंगे।
तो यहाँ पर हम लोगों ने दो बातों को समझ लिया कि कंडक्टर वायर के करंट के डायरेक्शन को यदि चेंज कर दिया जाए तो मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन भी क्या हो जाता है, चेंज हो जाता है। लेकिन कुछ और बातों को यहाँ पर हम लोगों को देखना है। What happens to the deflection of the compass needle placed at a given point if the current in the copper wire is changed? अब आपको देखना है कि यहाँ पर जो हम लोगों ने कंपास रखा था तो कंपास का नीडल में डिफ्लेक्शन हो रहा था। तो यदि मान लीजिए यहाँ पर करंट को हम लोग बढ़ाएँ या फिर घटाएँ तो क्या यह डिफ्लेक्शन है एक ही प्रकार का होगा या बढ़ेगा और घटेगा? To see this vary the current in the wire. हम लोगों को करंट, ये जो वायर है इसमें करंट को, करंट के मान को ज़्यादा करना है या फिर क्या करना है, कम करना है। We find that the deflection in the needle also changes. तो आप देखते हैं कि आप करंट के मान को ज़्यादा करेंगे तो यहाँ ज़्यादा डिफ्लेक्शन होगा, करंट के मान को कम करेंगे तो यहाँ डिफ्लेक्शन क्या होगा, कम। We find that the deflection in the needle also changes. In fact if the current is increase the deflection also increases. यदि करंट यहाँ बढ़ता है, आई का मान बढ़ता है तो डिफ्लेक्शन क्या होगा, बढ़ेगा। It indicates that the magnitude of the magnetic field produced at a given point increases as the current through the wire increases. तो यहाँ से एक इंपॉर्टेंट पॉइंट आपका आ जाता है, यदि इस वायर से करंट का मान आप बढ़ाएँगे तो यहाँ पर डिफ्लेक्शन क्या होगा, बढ़ेगा, घटाएँगे तो डिफ्लेक्शन क्या होगा, कम होगा। इसका मतलब क्या है कि ये जो मैग्नेटिक फील्ड का जो मैग्नीट्यूड है वह किस पे निर्भर करता है, करंट पर निर्भर करता है। मतलब करंट का मान आप बढ़ाएँगे तो मैग्नेटिक फील्ड क्या होगा, बढ़ेगा, और करंट का मान आप घटाएँगे तो मैग्नेटिक फील्ड क्या होगा, घटेगा। तो यहाँ से एक प्रश्न आप देख सकते हैं, What happens to the deflection of the needle if the compass is moved from the copper wire but the current through the wire remains the same? तो अब हम लोगों को क्या करना है, ये देखिए करंट कैरिंग कंडक्टर है इस प्रकार से, यहाँ पर आई के मान को आपको नहीं बदलना है। और यहाँ पर हम लोगों ने पहले यहाँ पर मान लीजिए कि इस कंपास को रखा था, कंपास नीडल को, अब इसको दूर करते जाना है, थोड़ा दूर करते जाना है। तो पहले हम लोग पास के डिफ्लेक्शन को देखेंगे, फिर थोड़े दूर को डिफ्लेक्शन को देखेंगे, फिर थोड़े और दूर के डिफ्लेक्शन को देखेंगे कि क्या इसमें कुछ बदलाव होता है, और करंट के मान को आपको नहीं बदलना है। तो आप देखेंगे कि जब कंपास नीडल पास में है तो इसमें ज़्यादा डिफ्लेक्शन होता है। तो यदि यहाँ ज़्यादा डिफ्लेक्शन होता है तो यह क्या शो करता है कि यहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड क्या है, स्ट्रॉन्ग है। और यदि जैसे जैसे हम इसको दूर करते जाएँगे इसका डिफ्लेक्शन क्या होते जाएगा, कम होते जाएगा, और ये क्या शो करेगा कि इसका जो मैग्नेटिक फील्ड है वह क्या होते जा रहा है, घटते जा रहा है।
But the current through the wire remains the same. To see this, now place the compass at farther point from the conducting wire. What changes do you observe? तो जैसे मैंने बताया, we see that the deflection in the needle decreases. जैसे जैसे वायर से आप कंपास को दूर करते जाएंगे, यहाँ पर डिफ्लेक्शन क्या होते जाएगा, कम होते जाएगा। Thus the magnetic field produced by a given current in the conductor decreases as the distance from it increases. तो आप देखेंगे कि ये जो मैग्नेटिक फील्ड है, यह जो वायर है उसके पास में यह ज़्यादा स्ट्रांग होता है, और जैसे जैसे वायर से हम लोग दूर जाते जाएंगे यह मैग्नेटिक फील्ड क्या होते जाएगा, वीक होते जाएगा। It can be noticed that the concentric circle representing the magnetic field around a conduct, uh, current carrying a straight wire become larger and larger as we move away from it. तो आप देख सकते हैं मैग्नेटिक फील्ड लाइंस को मैं फिर से आपको दिखा दे रहा हूं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर एक स्ट्रेट वायर लिया गया है, इसमें करंट को फ्लो कराया गया है। तो आप देखेंगे यहाँ कंसेंट्रिक यहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड बन रहा है, जो कि धीरे-धीरे यहाँ पर आप देखेंगे कि इसके बीच का दूरी क्या होते जा रहा है, बढ़ते जा रहा है। मतलब कि मैग्नेटिक फील्ड लाइंस के बीच की दूरी बढ़ते जा रही है। डायरेक्शन तो मैंने आपको बता दिया। तो जैसे जैसे आप दूर जाएंगे मैग्नेटिक फील्ड का ये जो दूरी है, मैग्नेटिक फील्ड लाइंस का दूरी क्या हो रहा है, बढ़ते जा रहा है। इसका मतलब क्या हुआ कि यहाँ पर ये जो मैग्नेटिक फील्ड लाइन है ये सब वीक होते जा रहा है। जैसे जैसे दूर जाएंगे ये फील्ड लाइंस क्या होते जाएंगे, वीक होते जाएंगे, और जैसे जैसे हम पास जाते जाएंगे मैग्नेटिक फील्ड लाइंस क्या होते जाएंगे, स्ट्रांग होते जाएंगे। तो यहाँ पर अब आगे हम लोगों को राइट हैंड थंब रूल पढ़ना है कि किस प्रकार से करंट का मैग्नेटिक फील्ड लाइन के डायरेक्शन से रिलेशन होता है, तो इसको हम लोग आगे की वीडियो में पढ़ेंगे। तो मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।